सनातन पंचांग के अनुसार हर माह के प्रत्येक पक्ष में एक Ekadashi तिथि पड़ती है, जो भगवान विष्णु को समर्पित होती है। प्रत्येक Ekadashi को अलग अलग नाम से जाना जाता है। आषाढ़ माह में कृष्ण पक्ष के दौरान yogini ekadashi पड़ती है। यह Ekadashi दो महत्वपूर्ण Ekadashi व्रतों के मध्य यानी निर्जला Ekadashi के पश्चात व देवशयनी Ekadashi से पूर्व पड़ती है। भगवान विष्णु के साथ योगिनी एकादशी पर माता पार्वती की पूजा करना भी शुभ माना गया है। भगवान श्री कृष्ण इस Ekadashi का महात्म्य बताते हुए कहते हैं कि योगिनी एकादशी का व्रत नियम और निष्ठा के साथ करने से अट्ठासी हजार ब्राह्मणों को भोजन कराने के समान फल की प्राप्ति होती है। इसके अलावा पौराणिक मान्यता के अनुसार कुष्ठ रोग से पीड़ित व्यक्ति यदि पूरी श्रद्धा व नियम के साथ योगिनी एकादशी का व्रत करता है तो इस रोग से मुक्ति प्राप्त होती है। योगिनी एकादशी का व्रत करने से पापों का नाश होता है, जीवन में सुखों की प्राप्ति होती है व इस लोक के बाद मनुष्य को बैकुंठ धाम की प्राप्ति होती है। तो आइए जानते हैं योगिनी एकादशी का शुभ मुहूर्त, पूजा विधि एवं कथा। Ekadashi तिथि आरंभ समय चार जुलाई दो हज़ार इक्कीस शाम सात बजकर पचपन मिनट। Ekadashi तिथि समापन समय पाँच जुलाई दो हज़ार इक्कीस मंगलवार रात दस बजकर तीस मिनट। उदय तिथि पाँच जुलाई को प्राप्त हो रही है, इसलिए योगिनी एकादशी का व्रत पाँच जुलाई को रखा जाएगा। Ekadashi व्रत का पारण समय छह जुलाई दो हज़ार इक्कीस को सुबह पाँच बजकर उनतीस मिनट से आठ बजकर सोलह मिनट तक रहेगा। योगिनी एकादशी पूजा विधि इस प्रकार है। इस दिन प्रातः काल उठकर स्नान आदि करने के पश्चात स्वच्छ एवं पीले वस्त्र धारण करें। भगवान विष्णु का ध्यान करते हुए व्रत का संकल्प करें व धूप दीप प्रज्वलित करें। विधि विधान से भगवान विष्णु का पूजन करें और भगवान को पीले फूल, पीले वस्त्र, पीली मिठाई, अक्षत, तुलसी तथा पंचामृत अर्पित करें। आप Ekadashi व्रत का महात्म्य पढ़े या श्रवण करें। तत्पश्चात भगवान विष्णु की आरती करें। अगले दिन द्वादशी तिथि को प्रातः स्नान आदि करने के पश्चात पुनः पूजन करें और ब्राह्मण व जरूरतमंद को भोजन करवाकर यथासंभव दान दक्षिणा दें। yogini ekadashi व्रत कथा इस प्रकार है। कथा अनुसार प्राचीन काल में अलकापुरी नगर के राजा कुबेर भगवान शिव के परम भक्त थे। उनका हेम नामक माली हर दिन राजा के लिए भगवान शिव की पूजा हेतु मानसरोवर से पुष्प लाता था। एक दिन जब वह पुष्प लेने गया तो लौटते समय वह अपनी पत्नी के साथ स्वच्छंद विहार करने लगा, जिस कारण वह दरबार देर से पहुंचा।
जब राजा को यह ज्ञात हुआ तो उसने क्रोधित होकर माली को कोढ़ी होने का श्राप दे दिया। श्राप के प्रभाव से पीड़ित हेम माली भटकते हुए एक दिन मार्कंडेय ऋषि के आश्रम में जा पहुंचा। ऋषि ने अपने तपोबल से उसकी पीड़ा का कारण जान लिया और उसे योगिनी एकादशी व्रत करने को कहा। व्रत के प्रभाव से हेम माली का कोढ़ समाप्त हो गया और उसे मोक्ष की प्राप्ति हुई। आप सभी इस Ekadashi का व्रत करें और पुण्य के भागी बने। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः।